नमस्कार दोस्तों, मैं प्रमोद कुमार सैनी आपके अपने YouTube channel Maths Alarm पर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले कुछ समय से कुछ व्यक्तिगत कारणों से मैं कंटिन्यू वीडियोस नहीं अपलोड कर पा रहा था, वीडियोस नहीं बना पा रहा था, लेकिन दोस्तों मैं अब लगातार मैथमेटिक्स, साइंस और रीजनिंग पर शानदार वीडियोस आपको अवेलेबल कराता रहूँगा। वीडियोस का कंटेंट, वीडियोस में ट्रिक, सब कुछ बेहतरीन होने वाला है दोस्तों। तो आज भी हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, Pipe and Cistern, नल और टंकी। तो ये चैप्टर भी दोस्तों पिछले चैप्टर टाइम एंड वर्क की तरह ही है, लगभग वही थीम इस चैप्टर की भी है, बस थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है, वो अभी समझ जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक कुछ बातें मैं बताना चाहता हूँ। मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अब तक एलसीएम और एचसीएफ के सात वीडियोज़ दोस्तों अपलोड कर चुका हूँ। प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियोज़ को चेक कर सकते हैं और यहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों। रूट्स, स्क्वायर रूट और क्यूब रूट को लेकर मैं चार वीडियोज़ बना चुका हूँ। सरलीकरण पर दोस्तों आठ वीडियोज़ अवेलेबल हैं। घातांक एवं करनी पर, सर्ड्स एंड इंडिसेस पर सात वीडियोस दोस्तों वहां पर अवेलेबल हैं। संख्या पद्धति पर नौ वीडियोस और कार्य और समय पर ग्यारह वीडियोस दोस्तों प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। ये सभी वीडियोस बहुत ही शानदार कंटेंट के साथ दोस्तों बनी हुई हैं। ये लगभग आप अगर इनको देखोगे दोस्तों, मैथमेटिक्स अगर नहीं भी जानते तो भी मैथमेटिक्स व्यक्ति इनको पढ़ने के बाद जान जाएगा। इसमें मैंने एक बेसिक, मॉडरेट और टफ लेवल तीनों प्रकार के क्वेश्चंस को दोस्तों रखा है। ग्रुप डी से लेकर अगर हम SSC टीयर टू और कैट के एग्जाम भी दे रहे हैं तो भी ये वीडियोस हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाली हैं दोस्तों। बस आपको इतना करना है, सभी वीडियोस को जाकर प्लेलिस्ट में वन बाय वन ये चैप्टर भी आप पूरे कर लीजिएगा और आने वाले सभी चैप्टर बहुत अच्छे से आपको समझ में आएंगे। तो मित्रों शुरुआत करते हैं अपने आज के नए चैप्टर को। इसमें लगभग वही थ्योरी है, वही कंटेंट है, वही फार्मूला है, वही ट्रिक्स हैं तो जो हमने टाइम एंड वर्क में सीखी हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने चैप्टर की, Pipe and Cistern, नल और टंकी की। जो हमने मैंने बात की थी कि एक माइनर फ़र्क की एक जो डिफरेंस है वो ये है दोस्तों, टाइम एंड वर्क में जब कार्य करते थे, चाहे वो दो पुरुष कर रहे हों, ए और बी, सी, जितने भी व्यक्ति कार्य करते थे, उनकी क्षमता, उनकी एफिशिएंसी पॉजिटिव होती थी, धनात्मक होती थी। लेकिन दोस्तों जब हम नल और टंकी की बात करेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक टंकी, एक जो नल है वो टंकी को भर रहा है और दूसरा नल, ठीक है, टंकी से पानी को बाहर कर रहा है। तो जो नल टंकी से पानी को बाहर फेंकेगा, बाहर थ्रो करेगा, उसकी क्षमता ऋणात्मक होगी, निगेटिव होगी। तो ये थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है, माइनर डिफरेंस है, हल्का फर्क है, बाकी भाई सब कुछ वही है। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से दोस्तों। तो देखिए पहला एक बहुत ही ऑर्डिनरी क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा है, बहुत ही साधारण साधारण क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं और जितनी भी जरूरत पड़ेगी इस पर भी हम वीडियोस बनाएंगे। सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं हर चैप्टर के करा रहा हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा एक बार। इसके भी जरूरत पड़ेगी तो हम तीन चार जितने भी वीडियोस बनाएंगे, लेकिन हर लेवल का क्वेश्चन दोस्तों आपसे डिस्कस किया जाएगा। जैसे कि आजकल हाल ही के एग्जाम चल रहे हैं, NTPC, ग्रुप डी और अन्य प्रकार के सब क्वेश्चन यही मिलेंगे आपको। यही क्वेश्चन देखना, मैं रोज एनालाइज करता हूं दोस्तों और देखता हूं इसी प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। और मैं जो तीसरी और चौथी वीडियोस होगी उसमें तो मैं उन क्वेश्चनों को भी रखूंगा जो कैट और SSC टीयर टू अपने एग्जाम्स में पूछ रही हाल ही के। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, एक Pipe एक टंकी को दस घंटे में भर सकता है, बताइए एक घंटे में टंकी का कितना भाग फिल हो जाएगा, कितना भाग भर जाएगा। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से हमारी शुरुआत है दोस्तों। तो देखिएगा, अगर कोई Pipe, कोई नल किसी टंकी को 10 घंटे में भरता है, ठीक है, यानी कि 10 घंटे में पूरी भर देता है, तो एक घंटे में उसका एक बटा दसवां भाग ही तो भरेगा। बहुत ही साधारण क्वेश्चन है, लेकिन SSC ने पूछा है ये हमसे एक दो बार। ठीक है दोस्तों, तो सही आंसर क्या होगा, एक बटा दस। अगर हमसे पूछा जाता कि एक Pipe एक टंकी को 20 घंटे में भरता है, 20 घंटे में, तो बताइए एक घंटे में वो कितना कितना भाग भर देगा, कितना पार्ट टंकी का फिल कर देगा। तो दोस्तों एक बटा बीस पर टिक करते। अगर पूरी टंकी को पंद्रह घंटे में भरता तो एक घंटे में वो एक बटा पंद्रहवें भाग भरेगा। ठीक है दोस्तों, या ऐसे पूछ लेंगे, चलिए इस, इस विकल्प पर भी जिक्र कर लेते हैं। कोई नल या कोई Pipe किसी टंकी को, किसी बड़े टैंक को 9 घंटे में भर सकता है, तो एक घंटे में कितना हिस्सा भरेगा, एक घंटे में एक बटा नौ हिस्सा भरेगा। दो घंटे में कितना भरेगा, दो बटे नौवा हिस्सा भाग भरेगा। ठीक है ना, तीन घंटे में दोस्तों तीन बटे नौवा भाग, यानी कि एक बटा तीनवा भाग भर देगा। क्यों? क्योंकि पूरी टंकी को नौ घंटे में भर देता है। तो ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। अब जो क्वेश्चन एग्जाम से मुझे पूछे जा रहे हैं उन पर आ जाते हैं दोस्तों। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं, मैं इसको रफ कर देता हूं मित्रों। तो पहला क्वेश्चन जो लिखा है, जो पहले क्वेश्चन को हम पढ़ चुके हैं, जो दूसरा क्वेश्चन लिखा है थोड़ा सही है, ये क्वेश्चन हम एग्जाम में देखने को मिलते रहेंगे। क्वेश्चन है, दो नल ए तथा बी एक हौज को क्रमशः छत्तीस पैंतालीस घंटों, छत्तीस व पैंतालीस घंटों में भर सकते हैं। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो हौज को भरने में कितना समय लगेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान ट्रिक है, टाइम एंड वर्क की तरह ही इसमें भी दोस्तों। तो सबसे पहले हम दोनों नलों को लिख देते हैं, एक नल है ए और एक नल है दोस्तों बी। ठीक है, एक नल इस टंकी को अकेले भरे तो 36 घंटे में भर सकता है, दूसरा नल अकेले भरते हुए इसको 45 घंटे में भर सकता है मित्रों। ठीक है, तो टाइम एंड वर्क के चैप्टर की तरह ही इन दिए गए दोनों समय का हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम की वीडियोस में आप इन चीज़ों को देख सकते हैं कि 36 और 45 या बड़ी बड़ी संख्याओं का एलसीएम शॉर्ट में हम कैसे ले सकते हैं। ये आपको एलसीएम और एचसीएफ की वीडियोस में देखने को मिलेगा दोस्तों, बहुत शानदार वीडियोज़ बनी हुई है वहाँ पर। तो 36 और 45 से कट सकने वाली सबसे छोटी से छोटी संख्या मित्रों 180 है। यानी कि हमने यहाँ से ये कंक्लूजन निकाला, या यूँ कह सकते हैं कि वो टंकी जो है, जो टैंक है जिसको ये भर सकते हैं दोनों, उसकी जो क्षमता है वो 180 लीटर है। तो मित्रों अब यहाँ से हम टंकी ए और टंकी बी की क्षमता निकालेंगे। दोनों भरने वाले नल हैं तो इनकी क्षमता धनात्मक होगी, प्लस में होगी। तो देखिएगा 36 से इस एलसीएम को यानी कि 180 को भाग कराते हैं तो 36 पंजे 180 यानी कि 5। यानी कि दोस्तों जो नल ए है, पहला नल, इसकी जो क्षमता है 5 लीटर प्रति घंटा की दर से। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में ये एल बटे एच नहीं लिखूंगा मैं, पहले क्वेश्चन को समझने के लिए लिख रहे हैं बस।
तो इसकी क्षमता जो 5 लीटर प्रति घंटा भरने की है, हर घंटे ये 5 लीटर पानी टैंक तक भेजता है। दूसरे की क्षमता देखो, 45 चौका 180, यानी कि नल बी जो है 4 लीटर पानी प्रति घंटा टंकी में भेजता है। ठीक है दोस्तों, इसकी क्षमता 5 है, इसकी क्षमता 4 है। नेक्स्ट क्वेश्चन में एल बटे एच नहीं लिखेंगे, आप अपनी कुछ कुछ सेकंड हम बचाया करेंगे। तो दोस्तों ये अगर दोनों एक साथ भरें तो दोनों नल ए और नल बी दोनों एक साथ खोल दिए जाएं तो देख बताइएगा, ये पूछ रहे हैं कि भाई दोनों को एक साथ खोल दिया जाए, ये पूरी टंकी कितने समय में भर जाएगी। तो दोनों अगर एक साथ खोलेंगे तो दोनों अपनी पूरी ताकत के साथ आएंगे, यानी कि ये अब हर घंटे हर घंटे मित्रों कितना, 5 और 4 9, 9 लीटर पानी ये अब टंकी में भेजेंगे, टैंक को फिल करने के लिए भेजेंगे ऊपर। तो बस क्या करना रहता हमें, हमें कुछ नहीं, इनके एलसीएम के बटे में इनकी दोनों की ताकत से भाग दे देनी रहती है। तो 5 और 4 9, 9 से दोस्तों इसको भाग करा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी लीटर है, टंकी की क्षमता जो है 180 लीटर है। ये कितनी है दोस्तों, लीटर प्रति एच, 9 लीटर प्रति एच, यानी कि लीटर से लीटर कटेगा और 9 दूनी 18, यानी कि कितना आ जाएगा 20, और ये एच पी ऊपर चला जाएगा दोस्तों। तो दोनों इसको मिलकर जो है 20 घंटे में फिल कर देंगे। तो इसका क्या आंसर है, 20 घंटे। अगली बार दोस्तों नेक्स्ट टाइम मैं ये एल बटे एच नहीं लिखूंगा, ये नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट हम 30 सेकंड में क्वेश्चन को करना सीखेंगे। तो ठीक है मित्रों, मैं अगला क्वेश्चन लिखता हूँ। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक Pipe एक टंकी को 10 घंटे में भर सकता है, ये भरने वाला Pipe है, तथा दूसरा Pipe टंकी को 12 घंटे में खाली कर सकता है। दोस्तों दूसरे जो Pipe है, दूसरा जो नल है, ये खाली करने वाला है, ठीक है, ये पानी को टंकी से बाहर फेंकेगा। अगर दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी, मतलब एक तो एक तो टंकी में पानी भर रहा है और दूसरा खाली कर रहा है, तो समय तो ऑब्वियसली ज़्यादा लगेगा। तो ठीक है दोस्तों, करते हैं इस क्वेश्चन को भी। तो बहुत ही आसान, इस बार क्षमता को लीटर प्रति घंटा नहीं लिखेंगे हम, नॉर्मली करेंगे। तो मित्रों कैसे लिखा हमने, एक Pipe है ए और दूसरा Pipe है बी, ठीक है ना, मैंने ए और बी दो Pipe मान लिया। भरने वाला Pipe इसको 10 घंटे में भर सकता है, पूरी टंकी को 10 घंटे में भर सकता था, इतनी उसकी क्षमता थी अकेले चलते हुए। और खाली करने वाला जो Pipe है दोस्तों, वो इसको 12 घंटे में, फुल भरी हुई टंकी को 12 घंटे में खाली कर सकता है। ये क्वेश्चन की थ्योरी, क्वेश्चन ने कहा है। तो हम टाइम एंड वर्क की तरह क्या करेंगे, 10 और 12 दिए हुए दोनों समय का एलसीएम लेंगे, जो 10 और 12 से कट जाए, सबसे छोटी संख्या 60 है। ऐसी संख्या क्या है दोस्तों, 60। तो इसकी क्षमता, पहले नल की क्षमता क्या आई, 10 छंग 60, यानी कि एलसीएम को भाग दे रहे हैं दिए हुए समय 10 से, 10 छंग 60। तो दोस्तों इसकी क्षमता कैसी है, प्लस की, क्योंकि ये नल भरने वाला है दोस्तों, ये जो है टंकी को भर रहा है Pipe ये ए। अब Pipe बी के बारे में देखते हैं, 12 पंजे 60, यहाँ पर हम माइनस के 5 लिखेंगे। माइनस के 5 इसलिए लिखेंगे दोस्तों क्योंकि नल जो बी है वो टंकी से पानी को बाहर फेंकता है दोस्तों, वो खाली करने वाला। जब भी खाली करने वाले नल की बात आए उसकी क्षमता ऋणात्मक होगी, माइनस में होगी, उसकी इफिशियंसी क्षमता निगेटिव होगी। तो दोस्तों इस टाइप से हमने देखा कि जब हम इनको दोनों को एक साथ खोलेंगे तो एक तो 6 लीटर प्रति घंटे भरता है, 6 लीटर प्रति 6 लीटर पानी प्रति घंटे टंकी तक पहुंचाता है और एक 5 लीटर पानी प्रति घंटे टंकी से बाहर करता है। यदि हम दोनों को एक साथ खोल भी देंगे तो इनकी क्षमता कितनी, 6 प्लस के हैं, 5 माइनस के, 1 बची जमा की। ठीक है दोस्तों, कितनी, 1, यानी कि 1 लीटर पानी ही टंकी तक पहुंच पाएगा। अब जब हर घंटे 1 लीटर पानी टंकी तक पहुंच पाएगा, 6 भर रहा है वो, 5 वो बाहर कर रहा है, तो टंकी में जो स्टोर हो रहा है केवल 1 लीटर पानी स्टोर हो रहा है। तो 1 लीटर करते करते इस तरीके तो 7 घंटे लगेंगे, 60 घंटे लगेंगे। तो बस क्वेश्चन हो गया। अगर हम दोनों ए और बी को एक साथ खोल दें तो उस कंडीशन में हम हमेशा एलसीएम को, यानी कि ऊपर दी हुई क्षमता को टंकी की 60 को किससे भाग कर दें, दोनों, इन दोनों को जोड़ो, यानी कि जब हम प्लस के 6 और माइनस के 5 को जोड़ जोड़ेंगे दोस्तों तो क्षमता आएगी केवल 1, कुल मिला के क्षमता आई 1, यानी कि 60 के बटे में 1 का मतलब क्या हुआ, 60 घंटे लगेंगे दोस्तों भरने में। इस कंडीशन में टंकी को भरने में कितने घंटे, 60 घंटे। ये समझाने में इतना वक्त आपको लग रहा है, जब एक बार इनको आप समझ जाएंगे बहुत अच्छे से तो एग्जाम में मात्र 30 सेकंड में, 20 सेकंड में इस क्वेश्चन को बना लेंगे। तो दोस्तों किस पे टिक करेंगे हम, 60 घंटे में, और अपना एक नंबर बनाएंगे। चलिए मैं अगला क्वेश्चन लिखता हूँ। चलिए दोस्तों चौथा क्वेश्चन देखिएगा। एक Pipe एक टंकी का एक बटा चार, वन बाई फोर्थ भाग पार्ट इसका 16 मिनट में भर सकता है। 16 मिनट में एक चौथाई भाग किसी भी टंकी का कोई नल भर सकता है। तो बताइए तीन बटा चार भाग भरने में इसे कितना समय लगेगा। ऑप्शन है चौंसठ मिनट, अड़तालीस मिनट, अड़तालीस मिनट और बत्तीस मिनट। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन, मुश्किल से 10 सेकंड इसको करने में लगने चाहिए दोस्तों। तो एक बटा चार भाग कितने समय में भर देगा, 16 मिनट में। कितना दोस्तों, 16 मिनट। टाइम एंड वर्क की तरह ही था कि एक, एक व्यक्ति एक चौथाई काम को इतने समय में, तो वही व्यक्ति की जगह बस यहाँ पर टंकी, नल और टंकियों का जिक्र है दोस्तों। तो देखिएगा जब एक बटा चार भाग 16 मिनट में भर सकता है तो पूरा भाग दोस्तों, पूरा भाग कितने समय में भरेगा, पूरी टंकी कितने में भर देगा, 4 की गुना 16 से आड़ी गुना कर दीजिएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई 16 चौका चौंसठ, यानी कि यूं समझिएगा कि चौंसठ मिनट में ये पूरी टंकी भर जाएगी दोस्तों। चौंसठ मिनट में अगर पूरी बात करता कि पूरी टंकी कितने समय भरेगी तो चौंसठ मिनट में। कहा तीन बटे चार भाग, तीन चौथाई भाग कितने समय में भरेगा, तो दोस्तों इसका तीन चौथाई कर, कर दीजिएगा आप, तो कितना आया सोलह चौका चौंसठ और सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस मिनट में ये टंकी का तीन बटे चार भाग भर जाएगा। और ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीसरे नंबर पर 48 मिनट लिखा हुआ था। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही ऑर्डिनरी, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था दोस्तों। तो आज की वीडियो में, और हाँ यही ऑर्डिनरी और बेसिक क्वेश्चन दोस्तों हमसे NTPC में पूछे जा रहे हैं, बिल्कुल ऑर्डिनरी क्वेश्चन है, यही ग्रुप डी में पूछे जाएंगे, ऐसे ही एमटीएस में, SSC टीयर 1 में पूछे जाते हैं हमसे। लेकिन फिर भी हम दूसरी जो वीडियोस बनाएंगे और तीसरी वीडियो जो Pipe and Cistern की होगी उसमें बहुत अच्छे कुछ टफ क्वेश्चंस भी, मॉडरेट क्वेश्चन भी दोस्तों डिस्कस करेंगे। लेकिन आज की वीडियोस में ऑर्डिनरी क्वेश्चन है, अगर आप यहाँ से बिल्कुल इस चैप्टर को कभी नहीं पढ़ें तो बहुत अच्छे से इसकी थीम, इस चैप्टर की थ्योरी को सीख जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। एक नल एक हौज को पंद्रह घंटों में भर सकता है। एक नल अकेले चलते हुए उसको किसी हौज को, किसी टंकी को पंद्रह घंटे में भर सकता था, लेकिन तली में छिद्र होने के वजह से नल 20 घंटों में भर सकता है। अगर किसी टंकी में छिद्र हो गया, लीकेज हो गया, तो अब उसको भरने में 15 की जगह 20 घंटे लगते हैं। तो ये कहते हैं यदि हौज पूरी तरीके से भरी हो तब अकेले छिद्र उसको कितने समय में खाली कर देगा, यानी कि लीकेज उसको कितने समय में भरी हुई पूरी हौज को लीकेज करते करते पूरी तरीके से खाली कर देगा, एम्प्टी कर देगा। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये भी। चलिए देखिए इसमें क्या करेंगे हम दोस्तों, इसमें देखेंगे दोनों बार भरने का जिक्र हो रहा है, लेकिन कैसे लीकेज की वैल्यू कैसे निकालेंगे अभी पता चलेगा। दोस्तों एक नल है ए, ठीक है, वो किसी हौज को पंद्रह घंटे में भर सकता है। ठीक है दोस्तों, पंद्रह घंटे में अकेले वो भर सकता है, लेकिन जब हौज में नल भरने का कार्य करे और साथ ही साथ लीकेज पानी को निकालता भी रहे, साथ साथ दोनों काम एक साथ चले दोस्तों, पानी भी हौज में जाने का काम करे और लीकेज जो है, जो लीकेज है जो, ठीक है ना, वो पानी को लीक भी करे, पानी को टंकी से बाहर भी करता रहे। तो इसके मतलब दो फैक्ट एक साथ काम कर रहे हैं इस समय, नल अपने भरने का काम कर रहा है जिसकी क्षमता प्लस में है, और लीकेज भी साथ ही साथ काम कर रहा है जिसकी क्षमता ऋणात्मक होगी, वो अभी पता करेंगे कैसे। तो यानी कि एक तो एक नल ए और एक लीकेज बी, नल और लीकेज दोनों इसको कितने समय में लीकेज के साथ, जब नल भी भरा और साथ में लीकेज भी हो तब इसको भरने में मित्रों 20 घंटे निकलते हैं। यहाँ पर दो बातें एक साथ, कंडीशन ये है कि लीकेज भी अपना काम कर रहा है दोस्तों। तो देखेंगे 15 और 20 अलग अलग दो समय दिए हैं, ठीक है ना। तो 15 और 20 से का जो एलसीएम होता है वो 60, यानी कि टंकी की क्षमता हम 60 मान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, जो इनका एलसीएम होता है दोनों दिए गए समय का, तो ये लिख लिया। चलिए नलके की क्षमता पता कर लेते हैं, पंद्रह चौका साठ, यानी कि दोस्तों 60 को 15 से भाग देते समय पंद्रह चौका साठ। यहाँ पर देखिए जब नल और लीकेज दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, दोनों एक साथ भर रहे हैं टंकी को, तब उनकी क्षमता कितनी, बीस या साठ, यानी कि तीन। इट मीन्स दोस्तों कुछ समझने की बात यह यहाँ पर यह है कि जब ए प्लस नल प्लस लीकेज, नल प्लस लीकेज दोनों की क्षमता कितनी है, तीन, तीन कितनी क्षमता है दोस्तों, तीन। और नल अकेले की, जब नल ए है जो इसको पंद्रह घंटे में भर सकता तो उसकी क्षमता कितनी है, चार प्लस के लीकेज एल बराबर तीन। अब दोस्तों एल बराबर उधर तीन है, ये चार उधर की साइड जाएगा तो कैसा हो जाएगा, माइनस का चार, चिन्ह चेंज हो जाएगा दोस्तों, माइनस ऋणात्मक हो जाएगा उधर जाके। तो एल बराबर कितना आया, माइनस, एल बराबर माइनस, यानी कि लीकेज की क्षमता है माइनस वन, यानी कि लीकेज की क्षमता माइनस, लीकेज की क्षमता माइनस में आनी है। जो भी आ, टंकी या लीकेज किसी भी प्रकार से पानी को टंकी से या हौज से बाहर करेगा उसकी क्षमता माइनस में आएगी डेफिनेटली। ये इस क्वेश्चन के जो थीम यही है। तो दोस्तों अब ये लीकेज है, ये इसकी क्षमता माइनस आने से मतलब ये है कि ये एक लीटर पानी, एक लीटर प्रति है ना, एक लीटर प्रति घंटों में है तो घंटे, यानी कि एक लीटर पानी प्रति घंटा बाहर कर रहा है हौज से। तो यानी कि भरी हुई पूरी टंकी को, जो 60 लीटर की टंकी उसको कितने समय में पूरा खाली कर देगा भरी हुई को, यानी कि लीकेज भाई साहब आ रहे हैं इधर, 60 लीटर की टंकी को एक की ताकत से कितने समय में खाली कर देंगे, 60 घंटे में ऑब्वियसली खाली कर देंगे। माइनस है, हालांकि माइनस को यहाँ लिखने की आवश्यकता नहीं, केवल ये शो करने के लिए है कि खाली हो रही है टंकी, ठीक है ना। इसकी माइनस में क्षमता आने का मतलब है कि वो टंकी खाली हो रही है, ऋणात्मकता ये शो करता है। तो दोस्तों एल बराबर साठ बटे एक, क्योंकि लीकेज की क्षमता एक है, ठीक है ना, तो साठ बटे एक का मतलब 60 घंटे, ठीक है दोस्तों। यानी कि जो लीकेज है वो 60 घंटे में इस भरी हुई हौज को खाली कर देगा। तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन भी बहुत आसान है, इस प्रकार के और क्वेश्चन भी आएंगे तो भी आप कर लोगे। चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नल ए एक हौज को 20 घंटे में भर सकता है, जबकि नल बी अकेले उसे 30 घंटे में भर सकता है, तथा नल सी, ये नल है एक्चुअली, नल सी भरे हुए हौज को 40 घंटे में खाली कर सकता है। दो नल भरने वाले हैं और एक खाली करने वाला है, तो ऑब्वियसली एक की क्षमता निगेटिव होगी, दो की क्षमता पॉजिटिव होगी। सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो हौज को भरने में कुल कितना समय लगेगा, खाली हौज को भरने में कितना समय लगेगा। दोस्तों बहुत ही आसान, 30 सेकंड में होने वाला क्वेश्चन है। चलिएगा देखते हैं कैसे। ए बी सी लिखेंगे दोस्तों, सबसे पहले एग्जाम में यही करेंगे आप, तीनों नलों के बारे में लिखेंगे। ये इस नलकी को, इस टंकी को या इस हौज को 20 घंटे में भरता है पहले वाला नल, दूसरे वाला नल इसको 30 घंटे में भर सकता है दोस्तों, और तीसरा नल सी इसको 40 घंटे में खाली कर सकता है। तीनों का समय हमने लिख लिया, जैसे वो लिखे थे वैसे ही उनका समय भी लिखा दोस्तों उन्हीं के साथ, ठीक है। फिर 20, 30 और 40 का एलसीएम लेंगे जो कि 120 है, बहुत ही आसान संख्या है और इनका एलसीएम लेना भी आसान है। यहाँ से दोस्तों नल ए, नल बी और नल सी की क्षमताओं का हमें पता चल जाएगा, ठीक है, और आसानी से हम आंसर गिवन टाइम निकाल सकते हैं जो हमें रिक्वायर्ड टाइम हमारे लिए। तो 20 छंग 120 यानी कि दोस्तों नल ए की जो क्षमता है वो 6 है, वो प्लस की 6 है क्योंकि भरने वाला नल है। बी की तीन चौक बारह दोस्तों, यानी कि नल बी की जो क्षमता है वो 4 है, ये भी प्लस में रहेगी, ये भी नल जो है हौज को भरता है, भरने वाला है। लेकिन नल सी के बारे में ये खाली करता है दोस्तों, भरी हुई हौज को खाली करता है ये कितने घंटे में, 40 घंटे में। तो देखते हैं चार तीन बारह, यानी कि जो नल सी की जो क्षमता है ना माइनस के, यानी कि माइनस के 3। और दोस्तों यहाँ पर L बटे एच, L बटे एच, L बटे एच, वो मैंने पहले क्वेश्चन के बाद आपसे मना किया कि उसको हम लिख नहीं रहे हैं, ऐसे ही समझने की कोशिश करो। यानी कि दोस्तों जब इनको एक साथ हम भेजेंगे टंकी को भरने के लिए ए जमा बी जमा सी, तो मित्रों 120 लीटर की टंकी को भरने के लिए ये तीनों अपनी अपनी क्षमता के साथ जाएंगे। यानी कि दोस्तों 6 और 4 6 लीटर ये एक घंटे में, 4 लीटर ये एक घंटे में, यानी कि ये दोनों मिलकर 10 लीटर पानी उस घंटे में ऊपर भेज रहे हैं, हौज में भेज रहे हैं, टंकी में भेज रहे हैं, और उन्हीं के साथ साथ उसी क्षण 3 लीटर पानी प्रति घंटे बाहर थ्रो कर रहा है, टंकी से या हौज से बाहर भेज रहा है। तो यानी कि दोस्तों समझो कि एक घंटे में जो है अब 10 में से 3 घटा दो, यानी कि 7 ही लीटर पानी जा पा रहा है। यानी कि इनकी तीनों की क्षमता से दिए हुए एलसीएम को या दी हुई टंकी की क्षमता को भाग करा देते हैं। तो 6 और 4 10 में से ये 3 गया 7, 7 से भाग करा दीजिएगा दोस्तों, 7 से 120 को भाग देंगे तो 17 सत्ते 119, 17 और एक शेष बचता है एक को ऊपर लिखते हुए 7 घंटे। तो दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन था, 17 सही 1/7 घंटे इस तीनों को एक साथ खोलने पर समय लगेगा, जो कि ऑप्शन नंबर 1 में या पहले ऑप्शन नंबर ए में हमारे लिए लिखा हुआ था। तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन भी बहुत आसान था और दोस्तों इसको आसानी से आप समझ भी गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दो नल ए एवं बी एक हौज को क्रमशः 1 घंटा 75 मिनट में भर सकते हैं, जबकि एक निकासी नल आउटलेट सी है, इन्हीं के साथ ऐड है ये भी। यदि तीनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो हौज 50 मिनट में भर जाती है। कब? जब तीनों नलों को एक साथ खोला जाए। भरे हुए हौज को नल सी कितने समय में खाली कर देगा? यानी कि एक बात तो तय हो गई कि नल सी जो है खाली करने वाला नल है और इसकी क्षमता माइनस में आएगी, इसकी इफिशियंसी निगेटिव होगी दोस्तों। ठीक है, चलो देखते हैं, शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन की भी। सबसे पहले हम ए बी और तीनों के बारे में तीन डंडे खींच देते हैं। यहाँ पर ए लिखेंगे, यहाँ पर बी लिखेंगे और यहाँ पर दोस्तों ए प्लस के बी प्लस के सी लिखेंगे। ये ऑप्शन भी दिए हैं इधर की साइड ए बी सी डी, ठीक है ना। क्योंकि नल ए अगर इसको भरता है अकेले तो इसको एक घंटा मतलब 60 मिनट लगती हैं। नल बी अगर इसको अकेले भरता है तो इसको 75 मिनट लगते हैं और तीनों नल ए तथा बी और सी इसको एक साथ भरें तब ऐसी कंडीशन में 50 मिनट लगते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, तो फिर से हम 50, 75 और 60 तीनों संख्याओं का एलसीएम लेंगे। वो छोटी से छोटी संख्या जो इन तीनों से कट जाए दोस्तों, डिविजिबल हो, तो वो संख्या है 300। ठीक है, ये बहुत अच्छे से आप जानते हैं एलसीएम लेना। ठीक है, तो दोस्तों अब इनकी क्षमता पता करते हैं हम। अब 60 से 300 को भाग करेंगे तो दोस्तों कितना आएगा, 5। समझ रहे हैं आप दोस्तों, पाँच छंग तीस यानी कि छः पंजे तीस यानी कि साठ पंजे तीन सौ। नल ए की क्षमता है 5 लीटर प्रति मिनट, 5 लीटर पानी प्रति मिनट ये हौज तक टंकी तक भेजता है, इसकी क्षमता है दोस्तों। पिछहत्तर चौका तीन सौ यानी कि इसकी क्षमता 4 है। नल बी की क्षमता जो है वो 4 है, वो भी पॉजिटिव क्योंकि दोनों नल भरने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, इनके बारे में पहले क्वेश्चन में गिवन है कि ये 4 लीटर पानी प्रति मिनट हौज तक भेजता है, इसकी क्षमता। अब तीनों के केस में क्या हो जाता है, तीनों को देखो, जब तीनों भरते हैं तो 50 मिनट में भर देते हैं और 50 से, ठीक है दोस्तों 300 को जब 50 से आप भाग देंगे तो कितना आएगा, 6। कितना आएगा दोस्तों, 6, और वो भी प्लस का, सब प्लस में है, ठीक है ना। अब हमने क्या कंक्लूजन निकाला, कैसे देखा कि A plus B plus C तीनों की क्षमता दोस्तों 6 है। तीनों की क्षमता कितनी आई है, 6। अब इस 6 में से A और B की क्षमता तो अलग अलग हमारे पास गिवन है। क्या A की दोस्तों कितनी है, 5 है, B की कितनी है, 4 है, C की हमें पता नहीं है, अभी पता चल जाएगी। तो 5 और 4 9, इधर 9 हुआ प्लस के c बराबर 6 और c बराबर दोस्तों ये प्लस का 9 जब पक्षांतर करेंगे, जब 6 के पास भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा और उधर प्लस के 6 माइनस के, यानी कि चलिए पूरा लिख लेते हैं माइनस के 9, यानी कि c बराबर दोस्तों क्या है, माइनस के 3। ये माइनस का 3 ये बताने के लिए काफ़ी है कि जो C है वो आउटलेट है, यानी कि एक निकासी नल है, यानी कि हौज से, टंकी से पानी को बाहर फेंकता है, बाहर निकालता है दोस्तों, ठीक है ना, एग्जिट करता है। तो यानी कि C की क्षमता हमें माइनस के 3 प्राप्त हो गई, ठीक है। अब C के बारे में पूछा गया था, ये निकासी नल, ये आउटलेट इस भरी हुई हौज को, भरी हुई टंकी को कितने समय में खाली कर देगा। तो खाली करने वाला तो ये है, माइनस आने से ये पता चल गया हमें कि निकासी नल है। तो दोस्तों 300 लीटर की टंकी को, ठीक है ना, बस सी से उसकी क्षमता से ही भाग करा दें। इसकी क्षमता कितनी, माइनस के 3, आप चिन्ह ना लेकर बस खाली 3 लें यहाँ से। दोस्तों 3 से आप 300 को काटेंगे तो सी बराबर कितना आएगा, 100 मिनट। इस बार क्वेश्चन घंटों में नहीं, इस बार क्वेश्चन मिनट में हमने तब्दील कर दिया था पूरा, 60 मिनट, 75 मिनट और 50 मिनट। तो दोस्तों आई होप, मैं समझता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ये पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है, सौ मिनट लगेंगे इसको भरने में, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो नल ए तथा बी एक हौज को क्रमशः 24 मिनट एवं 32 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, दोनों नलों को एक साथ खोला है, तो नल बी को कितने समय बाद बंद कर दिया जाना चाहिए ताकि हौज 18 मिनट में पूरी भर जाए। एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार SSC ने ऐसा क्वेश्चन हमसे पूछा है। चलिए बहुत अच्छा, ठीक है। ये कहते हैं कि बी को कितने प्रारंभ करने से दोनों को एक साथ खोला गया था, तो प्रारंभ करने से दोनों को, शुरुआत करने से दोनों को स्टार्ट करने के कितने समय बाद केवल बी को बंद कर दिया जाए ताकि पूरी की पूरी हौज या टंकी 18 मिनट में भर जाए। इट मीन्स दोस्तों इस बात से अर्थ ये निकालो कि 18 मिनट तक में 18 मिनट में भर जाए तो बी को तो बंद कर दिया गया, इसका मतलब ए तो 18 मिनट तक पूरा काम किया होगा। चलिए समझते हैं दोस्तों, लिख लेते हैं पहले टंकी ए और बी के बारे में। ये किसी हौज को, किसी टंकी को दोस्तों 24 मिनट में भर सकता है नल ए, और नल बी इसको 32 मिनट में भर सकता है। दोस्तों 24 और 32 का एलसीएम लेंगे, एक ऐसी संख्या जो दोनों से कट जाए, पूरी तरह डिविजिबल हो, तो यानी कि 96, और वो छोटी से छोटी डिविजिबल नंबर हो। तो ए का पता करेंगे, 24 चौका छियानवे, यानी कि 4 लीटर प्रति मिनट, 4 लीटर प्रति मिनट, वो एल बटे एम में नहीं लिख रहा हूँ क्षमता, प्लस की भरने वाले नल हैं तो दोनों क्षमता पॉजिटिव है, तो चार लीटर प्रति मिनट की क्षमता से ये हौज तक पानी को पहुंचाता है नल ए। बी की देखेंगे वो दोस्तों बत्तीस या छियानवे, यानी कि बी की क्षमता तीन है, ए की क्षमता चार है। अब ये कहते हैं कि भाई बी को कितने समय बाद बंद कर दिया गया होगा, दो मिनट बाद, चार मिनट बाद, दस मिनट बाद, कितने समय बाद बंद कर दिया होगा ताकि जो हौज है पूरी वो अट्ठारह मिनट में भर गई होगी। It means दोस्तों सीधे सीधे यहाँ पर दिमाग को जोड़ लगाइएगा आप कि अट्ठारह मिनट में अगर पूरी टंकी भर गई होगी तो बी को तो बंद कर दिया बीच में ही, तो कम से कम ये सोचो कि भाई ए नहीं तो करा होगा वो अट्ठारह मिनट तक काम। तो समझिएगा, यानी कि ए ने चार ताकत के साथ, ए की क्षमता चार है, चार ताकत के साथ, चार इफिशियंसी के साथ अट्ठारह मिनट तक पानी भरा होगा, क्योंकि लास्ट के अट्ठारह मिनट तक जब तक टंकी पूरी भरी, हौज पूरी भरी, ए वहाँ तक पानी पहुँचाता रहा नल ए, ठीक है ना। तो नल ए ने चार की ताकत से इस दिए हुए अट्ठारह मिनट में कितना पानी भरा होगा दोस्तों, अट्ठारह चौक बहत्तर, बहत्तर पानी नल ए ने अकेले भरा है अट्ठारह मिनट में, बहत्तर, छियानवे में से बहत्तर, तो दोस्तों छियानवे में से घटा दीजिएगा, छियानवे में से बहत्तर यानी कि चौबीस। ये जो चौबीस लीटर पानी आया है ना, छियानवे लीटर में से चौबीस लीटर पानी आया है, ये बी के हिस्से का पानी आया है, यानी कि ये चौबीस लीटर पानी बी ने भरा होगा। It means B के बारे में देखते हैं अभी। अब ये चौबीस लीटर पानी बी भर के चला गया, बंद कर दिया था बीच में कुछ समय बाद, उसको कितने समय बाद वो अभी पता चल जाएगा। इसकी क्षमता से भाग करा दो, बी में क्षमता है दोस्तों तीन, अब तीन से इसको भाग कराएंगे तो तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि बी ने, ठीक है ना दोस्तों, ये चौबीस लीटर पानी तीन की क्षमता से कितने आठ मिनट तक उसने भरा है। तो दोस्तों यानी कि कहने का मतलब आठ मिनट, मिनट बाद दोनों टंकियों को स्टार्ट प्रारंभ करने के आठ मिनट बाद बी को बंद कर दिया होगा। ये यहाँ से इस तरीके से हमने इसका आंसर निकाल लिया दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर दिया है। चलिए इसी प्रकार के क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं ताकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बिल्कुल पिछले के जैसा ही है। पिछले क्वेश्चन को बहुत अच्छे से आप समझ पाए, इसको भी बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, उसी को सपोर्ट करने के लिए इसको लिखा है मैंने। दो नल P तथा Q एक हौज को क्रम से 24 मिनट एवं 32 मिनट में भरते हैं। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो नल P को कितने समय बाद बंद कर दिया जाना चाहिए ताकि हौज जो है 16 मिनट में पूरी भर जाए। नल P को बंद किया है, इसका मतलब एंड तक काम नल Q ने किया है इसमें दोस्तों। पिछले के जैसा ये बुक में दिया था तो मैंने लगातार ये इनको उतार लिया, ठीक है दोस्तों, आपको समझाने के लिए। तो फिर वापस पिछले की तरह क्वेश्चन की तरह यहाँ भी लिखें ए और बी, नहीं सॉरी P और Q है इस टाइम, इस टाइम P और Q है, P और Q। तो दोस्तों P जो है नल P, इसको 24 मिनट में भर सकता है, संख्या भी वही थी डिक्टो, 24 मिनट में भर सकता है। और नल Q इसको बत्तीस मिनट में भर सकता है। पिछले क्वेश्चन की तरह इनका एलसीएम भी दोस्तों छियानवे, चौबीस चौका छियानवे, बत्तीस दिया छियानवे, ये आंसर आ चुका। अब समझने की बात यह है कि नल ए को, नल पी को कितने समय बाद बंद कर दिया जाना चाहिए, यानी कि नल ए, नल पी को बीच में ही बंद कर दिया गया है ताकि पूरी जो हौज है वो 16 मिनट में भर जाए। It means दोस्तों जब पी को बीच में बंद किया है तो यानी कि लास्ट तक 16 मिनट तक, पिछले की तरह जैसे वो 18 मिनट तक, इस, इसका मतलब 16 मिनट तक नल क्यू ने काम किया होगा, एंड तक नल क्यू काम करता रहा होगा लास्ट के 16 मिनट तक। तो दोस्तों क्यू के बारे में ये थ्योरी लिखिएगा आप कि भाई क्यू में तीन पावर है, तीन ताकत है, वो तीन लीटर पानी प्रति मिनट हौज तक पहुंचाता है। तो 16 मिनट में उसने कितने पानी डाला होगा? 16 मिनट में, 16 मिनट कहा, 16 मिनट तक भरे बात भरी है हौज, ठीक है। तो दोस्तों 16 तिया अड़तालीस, ये कार्य किया करें आप ऐसे क्वेश्चंस में। तो 16 तिया अड़तालीस, it means छियानवे लीटर की हौज है, छियानवे लीटर की टंकी है, इसमें से 48 लीटर पानी किसने अकेले किसने भरा, क्यू ने भर दिया दोस्तों 16 मिनट में तीन की ताकत से। तो कितना पानी और बचा, 48 ही बचा, छियानवे में से अड़तालीस गया अड़तालीस, यानी कि ये जो अड़तालीस है, अड़तालीस तो नल क्यू ने भरा होगा और ये जो बचा हुआ अड़तालीस है ये ओब्वियसली नल पी ने हौज में भेजा है दोस्तों। तो पी के बारे में ही पूछा था कि भाई पी को कितने समय बाद बंद किया है, तो ये अड़तालीस लीटर पानी, ठीक है ना दोस्तों, पी की क्षमता से भाग करा दीजिएगा, समय आ जाएगा। पी में क्षमता है चार, तो दोस्तों चार से भाग करा दीजिएगा तो बारह चौक अड़तालीस यानी कि बारह। इस मीन्स बारह मिनट बाद, यानी कि एक जब एक साथ स्टार्ट हुए थे तो बारह मिनट तक ये लगातार एक साथ पानी भरा होगा और बारहवें मिनट के बाद पी को बंद कर दिया होगा। ठीक है दोस्तों, तो बारह मिनट में उसने अपने हिस्से का अड़तालीस लीटर पानी भर दिया था, जो बाकी पानी जो बाकी के चार मिनट तक कौन भरता रहा, नल क्यू भरता रहा, उसने भी अड़तालीस, इसने भी। तो हमने पूछा था, हमसे पूछा गया था भाई कि पी को कितने समय बाद बंद कर दिया जाना चाहिए, तो बस यहाँ से हमने निकाल लिया बारह मिनट बाद बंद कर दिया जाना चाहिए दोस्तों। बस ये हमने बारह पे टिक करके अपना नंबर बनाना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन मुझे उम्मीद है आपको समझ में आए। चलिए थोड़ा सा क्वेश्चन को बदलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो नल एक साथ काम करते हैं तो एक हौज को 12 घंटे में भर देते हैं एक साथ काम करते हुए। एक नल हौज को 10 घंटे ज़्यादा तेजी से भरता है, यानी कि उससे 10 घंटे कम लेता होगा, ज़्यादा तेजी भरने का मतलब तो यही है। तो हौज को पूरी तरह से भरने में तेजी से काम करने वाला नल कितना समय लेगा, यानी कि दोस्तों टाइम एंड वर्क में भी ऐसा क्वेश्चन था कि दो व्यक्ति किसी काम को एक साथ काम करते हुए बारह घंटे में कर सकते हैं, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से काम को करने में दस घंटे कम लेता है। तो ऐसा ही क्वेश्चन ये है। तो दोस्तों हम क्या लिखते हैं, दो व्यक्ति हैं या दो नल हैं, ए और बी, ए और बी, ठीक है ना।
उनके बारे में अलग अलग समय नहीं दिया गया। जब अलग अलग समय नहीं दिया गया, यदि हम इनमें से कह, कहते हैं कि भाई एक को एक्स घंटे लगे होंगे तो दूसरे को एक्स माइनस दस घंटे लगे होंगे, तो इनके एलसीएम लेंगे, एक द्विघात समीकरण बनेगी, उसको हल करेंगे तो बहुत समय लग जाने वाला है। तो दोस्तों हमें ज़्यादा समय तो लगाना नहीं, हमने 20 से 25 सेकंड में ही क्वेश्चन कर निपटाना है दोस्तों, ठीक है ना। यही रिक्वायर्ड टाइम है हमारे लिए हर एग्जाम में, ठीक है, चाहे वो हम NTPC दे रहे हो चाहे हम SSC दे रहे हैं, बहुत कम समय में हमें क्वेश्चन करने होते हैं। तो मित्रों ऐसे क्वेश्चन को आप बाय ऑप्शन करिएगा। आपने दोस्तों लिख लिया कि भाई मान लीजिएगा एक नल को लग रहे हैं कितने घंटे, 20 घंटे, चलिए पहला ट्रायल ले लेते हैं इसको 20 घंटे, ठीक है ना। और जो तेज़ी से भरने वाला नल है वो इस टंकी को 10 घंटे में पूरी भर देता होगा। For example hit and trial method से कर रहे हैं कि भाई जो धीमे भरने वाला है इस टंकी को, इस हौज को 20 घंटे में भर देगा, और जो पहला वाला नल है वो इससे 10 घंटे तेज़ी से, तेज़ी से भरने का मतलब 10 घंटे जल्दी भर देता है, कम समय में भर देता है, यानी कि ये घंटे 20 में भरता होगा तो ये 10 ही घंटे में इसको भर देता होगा, तेज़ी से भर रहा है। तो दोस्तों इनका एलसीएम कितना, 20, इसकी क्षमता कितनी आई 2, इसकी क्षमता 1, यानी कि बीस बटे तीन। इट मीन्स दोस्तों हमारी बात क्वालिफाई नहीं हुई, 12 घंटे नहीं आया। इट मीन्स हम गलत एज्यूम कर रहे हैं दोस्तों, मैं रफ कर रहा हूँ इसको, ठीक है ना। यहाँ से हम चलिए इस इट मीन्स हमने दोस्तों दूसरी वैल्यू सोचनी पड़ेगी, दूसरी वैल्यू सोचनी पड़ेगी, इसमें कुछ और सोचिएगा। तो दोस्तों हमने क्या सोचा यहाँ पर, तो दोस्तों हम सोचते हैं, इस बार सोच लेते हैं कि भाई मान लीजिएगा ये जो 20 घंटे में, इसमें ये ये कहा ना, ये जो हमें ऑप्शन दिए हैं ये ऑप्शन हमें तेज़ी से भरने वाले का समय दिया है, यानी कि दोस्तों अगर इनमें तेज़ी से भरने वाले का समय मैं 20 रख लूँ तो इसका मतलब यहाँ पर 30 रखना पड़ेगा मुझे, यानी कि धीमे भरने वाली धीमे भरने वाले नल या दोस्तों Pipe का जो समय है वो 30 घंटे, और जो तेज़ी से भरता है वो 20 घंटे में, क्योंकि ऑप्शन तेज़ी से भरने वाले के दिए थे, तो मैंने यहाँ से इस ऑप्शन को 20 रख लिया और यहाँ पे दोस्तों 10 रख 30 रख लिया। अब देखते हैं कि दोनों को एक साथ भरने से 12 ही घंटे लगते हैं या कुछ और। पहला ट्रायल तो फेल हो गया यहाँ पर 20 और 10 रखने से। तो दोस्तों हमने 20 और 30 का एलसीएम कितना लिया, 60। तो इसकी क्षमता देखिए, पहले नल की क्षमता जो तेज़ी से भर रहा है, जो 10 घंटे तेज़ी से भर रहा है, अगर इसको 30 घंटे लग रहे हैं तो इसको 20 ही घंटे लग रहे हैं मात्र, ठीक है। तो बीस तिया साठ यानी कि दोस्तों 3 क्षमता है, ये 3 लीटर प्रति घंटा की दर से भरता है, और ये बीस दूनी तीस दूनी साठ यानी कि 2 लीटर प्रति घंटा की दर से पानी हौज तक पहुंचाता है, टंकी तक पहुंचाता है। कहा कि दोनों को जो भाई साहब 12 घंटे लगते हैं, तो हमने भी तो देखा एलसीएम को दोनों की क्षमता 3 और 2 5 से भाग देंगे तो कितना समय लगा दोस्तों, 12 घंटे, ठीक है। इट मीन्स हमने हिट एंड ट्रायल मेथड से इसको बहुत आसानी से कर लिया। अब हम आराम से कह सकते हैं कि धीमे भरने यानी कि कहा तेज़ी से भरने वाली जो नल है, तेज़ी से भरने वाली जो टंकी है, हौज है, क्या बोला था इसमें, तेज़ी से भरने वाले नल को कितना समय लगेगा, 20 घंटे लगेंगे दोस्तों, ठीक है। पूछा जाता हमसे कि जो धीमे भर रहा है वो नल जो हौज को धीमे भर रहा है, उसको कितना समय लगेगा, उसको 30 घंटे का समय लगेगा। यहाँ पर 20 घंटे और यहाँ पर 30 घंटे, ठीक है। तो हमसे दोस्तों तेज़ी से भरने वाले के बारे में पूछा गया तो ये 20 घंटे में और ये 30 घंटे में। जब मैंने इन दोनों से एक साथ भरवाया तो 12 घंटे आंसर आए, वही इसने कहा था। तो मित्रों हमें x और x माइनस के 10 या x या x प्लस के 10 मान के द्विघात समीकरण बनाते हुए, क्वाड्रिलेटरल क्वेश्चन बनाते हुए सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं। ऐसे क्वेश्चन को आप बाय ऑप्शन कीजिए, ऑप्शन आपको दिए होंगे हर एग्जाम में। तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन भी आया। तो दोस्तों आज की वीडियो का पर्पज भी ठीक है ना, आसान क्वेश्चन बिल्कुल शुरुआत से क्वेश्चन को कराने का था। अब दूसरी, तीसरी और चौथी वीडियोज़ में हम इसके मॉडरेट और टफ लेवल के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जैसे कि मैं वीडियो की शुरुआत में ही कह चुका हूं। तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, उसमें कुछ और मॉडरेट और अच्छे क्वेश्चन, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन के साथ आपसे मिलेंगे दोस्तों। तब तक आप इस वीडियो से इसका अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं, इसको देखिएगा दोस्तों, दूसरों तक भी शेयर कीजिएगा। और ये सब आपको अच्छे लगे हैं, पूरी वीडियो में से आप चीज़ों को समझ पाएँ तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वीडियो को देखा एंड तक। Thank you.